हेलो बच्चों, आप सभी का स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल में। क्लास नाइन्थ और अलेवेंथ के स्टूडेंट्स के लिए एक बड़ी खबर आ रही है। cbse के एक अधिकारी ने क्लास नाइन्थ और अलेवेंथ के एग्जामिनेशन से रिलेटेड कुछ महत्वपूर्ण जानकारी दी है, तो इसके बारे में अभी हम जानेंगे, क्योंकि बहुत सारे छात्रों के द्वारा ये मांग किया जा रहा था कि नाइन्थ और अलेवेंथ का एग्जामिनेशन ऑनलाइन हो, ऑफलाइन नहीं हो, क्योंकि उनकी पढ़ाई भी ऑनलाइन ही हुई है, तो बहुत सारे बच्चे अच्छे से पढ़ नहीं सके हैं, तो इसलिए ऑनलाइन ही एग्जामिनेशन कंडक्ट करवाने का मांग किया जा रहा था। तो इसमें दिया गया है कि केंद्रीय माध्यमिक शिक्षा बोर्ड दसवीं बारहवीं की परीक्षा चार मई से ऑफलाइन होगी, यानी क्लास टेंथ और ट्वेल्थ का एग्जामिनेशन ऑफलाइन ही होगा। ये तो आप लोग को पता ही है, चार मई से एग्जामिनेशन शुरू हो रहा है। ऐसे में नवीं ग्यारहवीं के छात्रों की परीक्षा बीच में अटक गई है। इसी बीच स्टूडेंट्स ने यह मांग रखी है कि परीक्षा ऑनलाइन कराई जाए, लेकिन बोर्ड ने यह साफ कर दिया है कि परीक्षा किसी भी कीमत पर ऑनलाइन नहीं होगी। छात्रों को परीक्षा केंद्र पर जाकर ही परीक्षा देनी होगी, यानी क्लास नाइन्थ और अलेवेंथ के स्टूडेंट्स अपने स्कूल में जाके ऑफलाइन ही एग्जामिनेशन देंगे, कोई भी ऑनलाइन एग्जामिनेशन नहीं होगा। लेकिन अभी देखा जा रहा है कि ट्विटर पर hashtag online exams for ninth and eleventh नाम के अभियान से स्टूडेंट्स ने ऑफलाइन परीक्षा करने पर जोर दिया है। यानी ट्विटर पर ये जो online exams for ninth and eleventh है, ये बहुत ही ज़्यादा अभी ट्रेंड कर रहा है कि एग्जामिनेशंस नाइन्थ और अलेवेंथ का ऑनलाइन ही हो। ओके, आगे दिया गया है कि परीक्षा को लेकर एक नया अपडेट आया है, तो चलिए जानते हैं। स्टूडेंट्स की इन परेशानियों का जवाब देते हुए cbse के परीक्षा नियंत्रक डॉक्टर संयम भारद्वाज ने कहा है कि ऑनलाइन परीक्षा आयोजित करने की सुविधा पूरे देश के लिए संभव नहीं है। उन्होंने कहा है कि हर छात्र के पास सही तरीके से इंटरनेट व्यवस्था नहीं है और न ही हर किसी के पास कंप्यूटर है। ऐसे में ऑनलाइन परीक्षा लेना काफ़ी दिक्कत भरा फैसला हो सकता है। अभी उपलब्ध जानकारी के अनुसार सभी स्कूलों ने दिसंबर 2020 तक क्लास 9 और 11 के अपने पाठ्यक्रम को पूरा कर लिया है। इस प्रकार यह उचित होगा कि परीक्षाएं ऑफलाइन ही आयोजित की जाएं। यानी यहाँ पे जो परीक्षा नियंत्रक संयम भारद्वाज, जो कि cbse के परीक्षा नियंत्रक है, उनके तरफ से ये साफ बताई जा रही है कि एग्जामिनेशंस ऑफलाइन ही हो, क्योंकि सिलेबस क्लास नाइन्थ और अलेवेंथ का पूरा किया जा चुका है ऑनलाइन। आगे दिया गया है कि चार मई से शुरू है परीक्षाएं। वहीं रिपोर्ट की माने तो cbse बोर्ड नवीं और ग्यारहवीं की परीक्षा फरवरी में आयोजित करने की तैयारी में है। हालांकि बोर्ड और स्कूल की तरफ से ऐसी कोई ऑफिशियल जानकारी सामने अभी तक नहीं आई है, लेकिन छात्रों की ऑनलाइन परीक्षा की मांग जारी है। वहीं दसवीं और बारहवीं बोर्ड परीक्षा की बात करें तो वो चार मई से शुरू होना है, जो कि दस जून तक चलेगी और साथ ही दस जुलाई तक नतीजे घोषित करने की भी पूरी कोशिश की जाएगी। सो बच्चों, आज का यह न्यूज़ था। और भी इसी तरह की लेटेस्ट अपडेट्स पाते रहने के लिए हमारे चैनल Students Life को सब्सक्राइब करके रखें। Thank you.